नमस्कार किसान मित्रों मैं आज आप लोग को आम में जो मधुआ रोग लग जाता है सबसे पहले मैं उसका सिंटम बताऊंगा और फिर उसका जो उप्चार होता है उसके बारे में मैं आप लोग को आज जानकारी देने वादा हूँ तो चलिए विडियो शुरू करते हैं आज आप लोग को आम के पौंधे में जो मधुआ रोग लग जाता है जिसको कि हम इंगलिस में सूटी मोल्ड करते हैं इसके बारे में बताने जा रहा हूँ यह रोग में लिए उन दिनों सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है जिस समय पुड़वा हवा का जोका जो है सबसे ज़्यादा चलते रहता है और मंजर में जो है दाना आने वला रहता है यह रोग सबसे पहले मधुआ कीटों के आकरमन से फैलता है और इसका प्रकोप सबसे पहले आम के पत्तों पढ़ होता है जिससे आम के पत्तों पर काला रंग का धबा आने लगता है और धीरे धीरे या काला रंग चमकीला दिखने लगता है आम का पत्ता धीरे धीरे जुलसने लगता है इस रोक का प्रकोप सिधा सिधी मंजर के टिकोलो पर देखने को मिलता है और यह जो है मंजर के टिकोलो को सबसे ज़्यादा प्रभावित करता है और इससे जो है टिकोला जहरने लगता है यह आम के उत्पादन तथा गुनवत्ता दोनों को प्रभावित करता है अगर समय पर कीट ना सक या फुपुंदी ना सक दवा का अगर इस्तेमाल नहीं किया जाए और नहीं आप करते हैं तो इससे ज्यादा से ज्यादा आपको नुक्सान जहलना पर सकता है जिससे कि जैसे आपका दस बुना उत्पादन ज्यादा होता है तो इसमें जो है आपका दस बुना से कम पहुत कम ही उत्पादन हो जाता है तो इसी के बारे में मैं आप लोग को आज इसका chemical treatment बताऊंगा और फिर उसका कितना आप इसका डोज इस्तेमाल करें उसके बारे में मैं आप लोग को आज पूरा जानकारी देने वाला हो तो चलिए मैं आप लोग को chemical treatment के बारे में मैं शुरू करता हूँ तो सबसे पहले आप लोग को क्या करना है कि पानी लेलना है जितना आप लोग का आओ सकता हो अपने हिसाब से जिकि एक पेर है या दो पेर है या चार पेर है उस हिसाब से पहला दिन आप लोग को क्या करना है इमीडा क्लोरोप्रीड 17.8 SL का 1 ml per 2 l of water में इस्तेमाल करना और दूसरा दिन मेनकोजेब जिसका कि 2 ग्राम per l of water में आप लोग को इस्तेमाल करता है और आप लोग जानते हैं कि एक बड़ा पेर के लिए लगवख 20-25 लिटर पानी के आवसाकता होती है इसी हिसाब से आपका जितना बड़ा बगीचा हो उतना पानी का रथी करना थैंक्यू अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करिएगा और कॉमेंट करिएगा कि नेक्स्ट वीडियो मुझे कौन सीज़ी पर बनाएगा